C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
इकाई पाँच, हरी भरी दुनिया, पृष्ठ संख्या चौरानवे, अध्याय सत्रह।
हवा।
आनंदमयी कविता।
ऊपर नीचे दाएँ बाएँ हवा चली साएँ साएँ, मुन्नी को छेड़कर चढ़ गई पेड़ पर। हाथ नहीं आऊँगी, दूर मैं उड़ जाऊँगी, मुन्नी बोली हंसकर, हवा रानी बस कर, पकड़ तुझे मैं लाऊँगी, फुग्गे में ले जाऊँगी।
शिवचरण सरोहा। इस पृष्ठ पर एक चित्र है जिसमें एक बच्ची गुब्बारे लेकर दौड़ रही है और वह खुश हो रही है, जबकि कुछ पत्ते डाली से गिर रहे हैं। पृष्ठ संख्या पिचानवे।
चित्रकारी। मान लीजिए कि मुन्नी ने हवा से भरे फुग्गे आपको दे दिए। आप उन फुग्गों से क्या करेंगे? सोचिए, चित्र बनाइए और कुछ शब्द भी लिखिए।
कुछ शब्द दिए गए हैं, आप उनमें से भी शब्द चुन सकते हैं।
हवा, गुब्बारा, मुन्नी।
फुग्गा, खेल, पृष्ठ संख्या छियानवे।
चित्र में देखकर बताइए कि मुन्नी के बाईं ओर, दाईं ओर, उसके आगे और उसके पीछे क्या-क्या दिख रहा है।
इस पृष्ठ पर दिए गए चित्र में मुन्नी के दाईं ओर एक पेड़ है, बाईं ओर दो गमले लगे हुए हैं। एक पेड़ है जिस पर झूला टंगा हुआ है। मुन्नी के सामने दादा दादी कुर्सी पर बैठे हैं और बच्चे खेल रहे हैं, जबकि मुन्नी के पीछे एक घर है।
मुन्नी के दाईं ओर रिक्त स्थान, रिक्त स्थान।
मुन्नी के बाईं ओर रिक्त स्थान रिक्त स्थान।
मुन्नी के आगे रिक्त स्थान, रिक्त स्थान।
मुन्नी के पीछे रिक्त स्थान रिक्त स्थान। पृष्ठ संख्या सत्तानवे।
भूल भुलैया।
घोड़े को जंगल तक पहुंचाइए। यह घोड़ा केवल ओ के रास्ते पर ही चलता है और अन्य अक्षरों पर रुक जाता है।
ओ ओ औ औ औ औ ओ म र छ औ न ब ओ क थ व ओ।
औ, क, ज, ओ, ट, प, स, औ, ल, ओ, ठ, अ, औ, ओ, झ, ग, च, ओ।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी। वाचन स्वर असर नवाज़ उस्मानी और सुम्बुल शकील। तकनीकी निर्देशन बटी लैंग लिंगदोह। ध्वन्यांकन मयंक कुमार। निर्माण सहायक तनु गुप्ता। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.